जनाबे हजरते उस्मान की क्या शान आली है कमाने दीन पुर आशोब मौसम में संभाली है लकब पाया है जनूरेन का अनवार आखा से सखावत के अलम बरदार की किस्मत लिराली है मौस्दिस सामईन हजरात सद्खा इस्लामिक यूट्यूब चैनल की जानिर से हाजी तस्नीम आरिफ का गया हुआ एक और वाकिया जिसका उन्वान है सवाने हयात हदरत उस्मान गनी रजी ल्लाह टाला आनो सामईन इस से पहले हदरत अबुबक्र सिद्धीक रजी ल्लाह टाला आनो और हदरत उमर फारूक आजम रजी ल्लाह टाला आनो की सवाने हयात आप सुन चुके हैं हमने कोशिश की है के चारों खलीफा जो है इसके बार मौला अली की भी सवाने हयात हम आपके सामने पेश करेंगे वो सब आपको सुनाएं तो लीजिए ये हदरत उमाने घनी रजी ल्लाह टाला नो की सवाने हयात आपके सामने पेश कर रहे हैं हाजी तस्नीम आरिफ की आवाज में खारी अन्वार आला मुदैपुर बिजनाओर का लिखा हुआ ये कलाम किशोर मलहोतरा के म्यूजिक डिरेक्शन में रिकार्डिंग ऐस कल्यानी स्टूडियो दरिया गंज नई दिली चंदर गान्दी जी की है तो लीजे सद्का इसलामिक यूटूब चैनल की वक्रिया पेशकर्श आप लोगों के सामने पेश की जा रही है मुलाइज़ा कीजेगा खलीफा सूम के हाला दूए अनवार लिखते हैं सहाबा में मिसाले चांद उसमा भी चमकते हैं शाबा में मिसाले चांद उसमा भी चमकते हैं खलीफा सूम के हाला दूए अनवार लिखते हैं सहाबा में मिसाले चांद उसमा भी चमकते हैं सहाबा में मिसाले चांज उसमा भी चमकते हैं ये उसमा ने गनी की दास्ताने हकलबों पर हैं सहाबा की जमात में अजब उनका मुकद्दर हैं है दामाद मुहम्मद मुस्तफा प्यारे सहाबी है सखावत के धनी है आप और सादा मिजाजी है है इसमे पाक तो उसमान बिन अफ्वान हजरत का लकब उनका गनी है और जनूरेन हजरत का नसब हजरत का उची शान के लोगों में ढलता है चला आता है और सरकारे दो आलम से मिलता है तिजारत करते थे उसमागनी के खानदावाले बनू हाशिम की टकर के सभी थे खानदावाले अबू सुफियान जैसी हस्तियां थी इस कबीले में अमीरो शुरुफ में नामिन कभी आता थमक्य में रविश छोड़ी अरब की हजरते उसमान ने उस दम किया पढ़ना शुरू और लिखना सी का शौक से उस दम था वो दोरे शवब उनका तिजारत में गए हजरत तरक्की करके उमरा में गिने जाने लगे हजरत उमर तेस किठी चौबीस वी में था कदम रखा खुदा ने इस तरह फिर आप की किसमत में खम रखा हुआ एलान मक्के में जो तो ही दो रिसालत का शहर में पी लिया कुछ हस्तियों ने जाम वहदत का थी कहरी दोस्ती उस्मान की सिद्धीक अकुबर से मगर ना आशिना उस्मान थे दीने पैंबर से उन्हें दावत जुदी सिद्धीक ने जजबा उभर आया हुए मसरूर दिल भी खुद बखुद जुखता नजर आया कहा सिद्धीक से उस्मान ने तुम ठीक कहते हो वो मस्ती खुशनुमा है आप जिस मस्ती में रहते हो चलो चल कर नबी के सामने इमान ले आऊँ मेरी जोली है खाली दौलते इर्फान ले आऊँ अभी जाने ही वाले थे नबी तश्रीफ ले आए तभी उस्मान के घर रह्मतों के हो गए साये कहा आकान एए उस्मान तु मौला की जन्नत ले मैं आया हूँ हिदायत के लिए मुझसे हिदायत ले इनी जुमुलों ने दिल को कर दिया घायल बढ़ा कलमा मुसल्मा हो गए उस्मान लबों पर आ गया कलमा मुहम्मद मुस्तफा ने शर्फ दामा दी उन्हें देकर नवादा रह्मतों से आपने बेटी उन्हें देकर रुकईया अक्द में उत्बा के थी उससे जुदाई थी तलाफ उस जालिमों मर्दूद से हजरत ने पाई थी रुकईया नाम था सरकार की वो मजली बेटी थी रुकईया नाम था सरकार की वो मजली बेटी थी निकाह में आ गई उस मागनी के शानवाली थी निकाह में आ गई उस मागनी के शानवाली थी निकाह में आ गई उस मागनी के शानवाली थी तरकी कर रहा था दिन बादिन इसलाम मक्य में चमकता था मुहम्मद मुस्तफा का नाम मक्य में निशाना बन रहे थे जुल्म का मुमिन परेशा थे चचाने बांद कर मारा बड़े गमगीन खुसमा थे बढ़ी जबु सक्तियां को एहमद मुक्तार से बोले चला जाओं मैं हबशा के लिए सरकार से बोले इशारे पर नभी के आपनी अपना वतन छोड़ा विलादत का खिला था भूल जिसमें वो चमन छोड़ा रहे कुछ साल हब शामें वहां से लोट कर आए मगर हाला तु बत्तर और ज्यादा शहर के पाए हुई जब तेज आंदी जुल्म की आका ने फर्माया इजाजत आम है हिजरत की अब मौला ने फर्माया मदीने को मुसल्मा चल दिये खुस्मान भी आए रुकईया साथ थी हजरत के दोनों बाखुशी आए मदीने में मुसल्मानों को बस पानी की दिक्कत दी कुआ एक बेर रूमा नामी था हाँ उसकी शोहरत थी जो मालिक था यहूदी उसका पानी मौल देता था सराता पानी देकर उसकी उजरत खुब लेता था खरीदा उसकुए को हजरत उसुमा निजर डाला खरीदा उसकुए को हजरत उसुमा निजर डाला खरीदा उसकुए को हजरत उसुमा निजर डाला मुसल्मानों की खातिर आपने वो वक्ष कर डाला मुसल्मानों की खातिर आपने वो वक्ष कर डाला समी अब भागई थी हर मुसल्मा को मदीने की मगर कुफार मक्का ने थी तोड़ी आस जीने की मिटाना चाहते थे मजहबे इसलाम दुनिया से उठाया फितन ए जंग मुश्रिकों ने शहर मक्का से बदर का मार का फिर पेश आया माह रमजा में रुकईया उन दिनों बीमार थी हिम्मत न थी जामे नबी ने हजरत उस्मान को छोड़ा मदीने में के रखे ध्यान वो हजरत रुकईया का मदीने में लिए खुद तीन सो तेरा मुझा हिद कुच फरमाया बदर का सारा मैदा जंग की सखती से गरमाया उदाए पाक ने दे दी फतह अल्ला हवालों को मिला माले घनीमत भी बहुत रोशन खयालों को इधर हजरत रुकईया ने जहां से कुच फरमाया उधर पते बदर का मुझदे फरहत अभी आया जनाबे हजरते उसमा को गम दोहरा हुआ उस दम रुकईया से बिछड़ने का बदर का ध्यान था उस दम नभी तश्रीफ ले आये मुझाहिद उनको ठैराया बराबर का सवाबे जंग में हिस्से दार फरुमाया दिया माले घनीमत दूर सद्मों की बला कर दी दिया माले घनीमत दूर सद्मों की बला कर दी उन्हें सरकार ने फिर दूसरी बेटी अता कर दी में सरकार ने फिर दूसरी बेटी अता कर दी में सरकार ने फिर दूसरी बेटी अता कर दी नबी की साबजादी उम्मे कुल सूमा गई घर पर बरस्ती थी खुदा की रह्मत खुस्मान के दर पर लगब दो नूर वाले का मिला ये शान खुस्मा है गुलों से मुस्तफा के खिल उठा दिल का गुलिस्ता है सफर कटता था हर दम साथ थे सुल्तान वाला के कई जंगे लड़ी उसमा गणी ने साथ आका के बनाया था खुदाने आपको जरदार जाते थे गरीबों के लिए अमबार दौलत का लुटाते थे उमर फारूक का गोरे खिलाफत जब हुआ आखिर कई दिन तक हुई पैसे हुआ ये फैसला आकिर जनाबे हजरते उसमा खलीफा सोम होंगे अब सभी बोले हम इनके हाथ में ये हाथ देंगे अब सहाबा थे जो मस्जिद में तभी उन सब ने बैयत की अली भी उन में शामिल थे बड़ी सब ने मुहबत की फतह एरान और अफरीका हुए थे दौर उसमा में पुशी की लेर थी उस वक्त हर जाने मुसल्मा में सुकू कायम रहा छै साल तक दौरे खिलाफत में हुआ फिर इन तशारे से मुहबत और मुरवत में सहाबा पा चुके थे फैद जो सुल्ताने वाला थे सहाबा पा चुके थे फैद जो सुल्ताने वाला से उठे आहिस्त आहिस्ता कई अश्खास दुनिया से उठे आहिस्त आहिस्ता कई अश्खास दुनिया से अकाबिर जो कुरेशी थे वो अपना सर उठाते थे थिपा बंदी लगी उन पर कभी बाहर न जाते थे उठा दी पैद जब उसमा घनी ने शहर से निकले अदब इनका किया सबने बड़े मसुरूर थे निकले उठाया शर पसंदों ने अलम ऐसे बगावत का दिलों में भर दिया इन सब के फिर जजबा खिलाफत का खिलाफत के तालुक से बगावत हो गई जारी करे उसमा घनी को गतल एक इसकीम की जारी मिसर बसराओ कूफा के कई मक्कार लोगों ने वफद भेजे मदीने के लिए इन शर पसंदों ने सहाबा को जनाबे हजरते उसमान ने भेजा मुतालेबात क्या है उनके ये सब जानने भेजा बताया आके हजरत खुश नहीं है वो खिलाफत से इरादा कतल का है आपका शोरे बगावत से ये सुनकर हजरते उसमा के लब पर मुस्कुराहट थी किया जब मश्वरा अनसार और सब से तो ये रट थी कहा जो फितना परवर है उन्हें फोरन गतल कर दो यहीं दब जाएगा फितना सभी के खाकों में सर दो पसंद करते न थे उसमा गानी खूरे जुमनजर को पसंद करते न थे उसमा गानी खूरे जुमनजर को शिकायत का जवाब उनको दिया और आ गए घर को शिकायत का जवाब उनको दिया और आ गए घर को शिकायत का जवाब उनको दिया और आ गए घर को कए बलवाई सारे उस घड़ी छोड़ा मदीने को मगर फिर रात में वो आ गए घेरा मदीने को सदाए इंतकामी गूंजती थी हर तरफ घुल था ये सब अब दुल्ल को माजूल कर देने कही फल था मिसर वाले यही चाहते थे पर ये को नहीं पाया किसी ने जाली खत लिखकर मिसर वालों को उकसाया ये खत उसमान ने लिखाना था सब को यकी आया वो खत मरवान मुन्शी बिन हकम ने लिखके पहुँचाया उसी ने कर दिया फितना को फिर ताकों में डर रखा मकाने हजरते उसमा गनी को घेर कर रखा न कोई बात थी बस कतल उसमा का इरादा था उन्हें समझाता कोई दो असर उन पर न होता था पता हजरत अली को जल गया हसनों हुसैनाए करे उसमान पे पहरा दिया बिलकुल घबराए ये रंग बलवाईयों ने हामिये उसमान का देखा तो फिर पीछे से जाने का मका में रास्ता देखा लगाई सीड़ी पीछे से मका में हो गए दाखिल कयामत उसी नजर आई जो बलवाई हुए दाखिल जनाबे हजरते उसमा गनी कुरौान पढ़ते थे जनाबे हजरते उसमा गनी कुरौान पढ़ते थे जनाबे हजरते उसमागनी कुरौान पड़ते थे बहारे मुस्कुराती थी गुले रहमत बरसते थे कहा छोड़ो खिलापत आपने इनकार फरुमाया तो फिर बलवाईयों ने आप पे यलगार फरुमाया कि गुस्ताखी पकड़ कर आपकी दाड़ी मुनवर को सलाखे मार कर लोहे की फोड़ा आपके सर को फवरा खून का निकला गिरा कुरौान के उपर सित्म की बदलिया चाईए थी उनके जान के उपर किया तलवार से हमला जमी रोने लगी उस दम गमों का अब रुचाया था फिजा खामोश दी उस दम पुराने पाक के आवरा तुकू से रंगए सारे शहादत का ये मंजर देख के गमगीन थे सारे उठी हजरत की बीवी नाइला शोहर बचाने को कयामत में खुदाए पाक से ये अजर पाने को कटी जब नाइला की उंगलिया तो छुट गए शोहर लबों पर आयते कुरान थी रंजूर थे शोहर खलीफा सुम के फिर भाग कर जो एक गुलामा ए बहुत सो को किया तहते एग बिल आखिर वो कामा ए इसलिए हमुले ने शम में जिन्दगी गुल आपकी कर दी दिलों में दुश्मनों के आज खुशियों की लहर भर दी बहुकमे की बुरिया जब मौत के पेगाम आ पहुचे तभी अनवार उसमाने घनी जन्नत में जा पहुचे तभी अनवार उसमाने घनी जन्नत में जा पहुचे तभी अनवार उसमाने घनी जन्नत में जा पहुचे अनवार उसमाने घनी जन्नत में जा पहुचे